हावी, जानते हो, मेरा दोसना पॉल उसने प्राइविट जेट खरीदा है काश, मेरी किस्मत भी ऐसी ही होती बाप की किस्मत भी बुरी नहीं है सर तुम समझ नहीं रहे, उस जेट में जो खुशी है वो, वो इस कार में कहा है हलो सर, बस यही पूछना था कि, क्या ये नहीं रॉल्स रोइस है ये कार तो मेरा सपना है हाँ, नहीं वाली है पसम से अगर ऐसी कार मेरे पास होती तो मज़ा आ जाता है लेकिन मेरे पास तो खटा रहा है आप बहुत खुश किसमत हैं चलता हूँ, देर हो रही है, बात करने के लिए शुक्रिया एक बात कहूँ आवी शाद तुमने ठेक का, मेरी किसमत बोरी नहीं है यार सच में, हमारे पास जो है हमें उसी में खुश रहना सीखना चाहिए उसका शुक्र बनाना चाहिए अच्छा चलती हूँ बस के लिए देर हो रही है I hope तुम्हारा देन अच्छा रहे वाह ऐसी कार भी नसीब वालों को मत्ती है रुको नहीं रुको रुको अब क्या करू फिर से मिस हो गई बस है सब ठीक है न हाँ मेरी बस में सो गई और इसलिए बहुत गुस्सा आ रहा है काश मेरे पास एक कार होती मैं हर रोज बत्तिस किलोमेटर साइकल चला कर घर जाता हूँ क्योंकि बस टिकेट के पैसे नहीं है वाव बत्तिस किलोमेटर रोज इतनी साइकल चलाती हूँ हाँ काश में भी आराम से बैठ कर घर जाता खैर कोई नहीं जो पास में उसी में खुश रख शाहिद बस में सफर करना इतना भी बुरा नहीं है अफो इसने तो परिशान कर दिया है रोज रोज मैं इस साइकल पर घर नहीं जा सकता बेटा तुम ठीक तो हो ना हाँ मेरे पास बस में जाना लाएट पैसे नहीं साइकल पर ठख जाता हूँ आप पर जरा सोच कर देखो तुम्हारे पाउं तो चल रहे है इससे बड़ी बात क्या होगी ओ माफ कीजे आपकी हालत देखकर वाकरी मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है कोई बात नहींगा जिन्दगी ने चुम मुझे दिया है मैं उससे खुश हूँ भले ही मैं अपने पैरों पे खड़ी नहीं हूँ सकती एक बात बताएंगी मुझे आप इतने खुश कैसे रहती है पहले मैं भी अपनी इस कमी की वज़े से बहुत दुखी रहती थी लेकिन फिर किसी को देखकर लगा कि शुक्र है कम से कम मेरे हाथ तो सलामत है आप इसलिए तो कहते है न जो भी पास में है उसी में खुश रहना चाहिए थैंक यू खुश रहो बिटा